हर हर महादेव। आज हम बात करेंगे कि इस चैनल पर भविष्य में क्या क्या जानकारियाँ दी जाएंगी, और आप इत्मीनान रखिए, हम सीधी बात ही करेंगे। सात मिनट के वीडियो में तीन मिनट भूमिका बांधने में नहीं लगाएंगे और घुमा फिराकर एक ही बात को चार मिनट तक नहीं सुनाएंगे। तो भाई लोग, अब हम जानते हैं कि आगे मैं क्या क्या बताने वाला हूँ, जिसके लिए मैं लोगों को तैयार करना चाहता हूँ। कालचक्र तो मैं बता ही रहा हूँ, जो कि अभी मात्र पाँच प्रतिशत ही बता पाया हूँ। फिर हम जानेंगे गुप्त संस्थाओं के विषय में। अगला वीडियो शायद इसी से संबंधित आए। और हाँ, कालचक्र में अवतारों की भूमिका बताऊंगा, किस युग और लघु युग में कौन से अवतार होते हैं वो स्पष्ट करूंगा। अवतार कब कब हुए और उन्होंने क्या क्या कार्य किए हैं वो भी बताऊंगा। कालचक्र ज्ञान की जानकारी जब लगभग 50 प्रतिशत तक बता दूंगा, तब हम इस कालचक्र में एक लाख आठ सौ साल के कालक्रम को अनुकार करके भी देखेंगे। अनुकार अर्थात सिमुलेट। हम इस युग चक्र के कालक्रम को सिमुलेट करके भी देखेंगे और काल चक्र में अन्य चक्रों के विषय में भी विस्तार से जानेंगे। युग चक्र में धर्म की गति और प्रत्येक युग में धर्म का परिमाण आदि पर चर्चा करेंगे। फिर हम जानेंगे kriya yog के बारे में। मुझे लगता है अब मैं kriya yog का रहस्य सबको बता दूं, क्योंकि कुछ विशेष लोगों तक यह सीमित होकर रह गया है। फिल्म एक्टर, क्रिकेटर, सिंगर, राजनेता जैसे खास वर्ग इसका गलत उपयोग करने में लगे हैं, तो अब आम पब्लिक के लिए भी इसे सुगम्य बनाना होगा। मैंने kriya yog के किसी संस्थान से दीक्षा नहीं ली है और ना ही मेरा कोई गुरु है, फिर भी मैं kriya yog जानता हूँ, जबकि kriya yog जनमानस के लिए अभी तक गुप्त ही है। यह कहीं किसी पुस्तक में लिखा हुआ नहीं है और ना ही kriya yog जानने वालों ने इसे सार्वजनिक रूप से बताया है। मगर अब ऐसा समय आने वाला है जब इन गुप्त विद्याओं का प्रतिफल मिलना बंद हो जाएगा। साल 2023 सितंबर से सारे तंत्र मंत्र यंत्र और अनेकों गुप्त विद्याएं बंद हो जाएंगी, मतलब कि उनका असर खत्म होना शुरू हो जाएगा। बिना मेहनत किए सिर्फ टोना टोटका करके सफलता प्राप्त करने का समय खत्म हुआ समझो। जो लोग दूसरों की तरक्की से जलकर ये सब kala jadu का सहारा लेकर परेशान करते हैं, वो लोग अगर सितंबर 2023 के बाद से भी नहीं सुधरेंगे और मारण, मोहन, विद्वेषण आदि विद्याओं का उपयोग करेंगे तो उल्टे वो खुद उसका शिकार होंगे। आने वाले समय में केवल सही कार्य के लिए किए गए मेहनत का फल प्राप्त होगा। तो इस तंत्र मंत्र और kriya yog, हुडू वुडू आदि सबका रहस्य मैं आगे बता दूंगा। इसके अतिरिक्त मैं बताऊंगा कि मेरी सभी जानकारियों का स्रोत क्या है और सबसे महत्वपूर्ण kalki avatar कब आएगा। लोग सबसे अधिक यही जानने को बेचैन हैं कि अवतार कब आएंगे। यही सवाल है जो सबके मन में है, तो मैं ज़रूर बताऊंगा और बिल्कुल सटीक बताऊंगा। अब जब काल चक्र बताना आरंभ कर दिया है तो सब कुछ बताने की जिम्मेदारी है। हर हर महादेव।